हाय एवरीवन, अगर फेसबुक पे वीडियोस बना रहे हैं आप तो आपको content monetization policy, partner monetization policy और भी जो पॉलिसीज़ है फेसबुक के, उनको फॉलो करनी पड़ेंगे, तभी आप अपने कंटेंट को, अपने फेसबुक प्रोफाइल को या फिर फेसबुक पेज को मोनिटाइज कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने कंटेंट मोनिटाइजेशन पॉलिसी के बारे में बताया था, मतलब कि किस किस तरह का कंटेंट आप डाल सकते हैं फेसबुक पे। आज के इस वीडियो में मैं Partner monetization policy के बारे में बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं कि क्या है Partner monetization policy और क्यों ये इतना इम्पोर्टेंट है कि अगर इसे आप फॉलो नहीं करते हैं तो आप फेसबुक से पैसे नहीं कमा पाएंगे, फेसबुक पे अपने कंटेंट को, अपने वीडियोस को मोनिटाइज नहीं कर पाएंगे। सो Partner monetization policy के बारे में जानेंगे। Partner monetization policy क्या है कि Facebook monetization एलिजिबिलिटी का जो स्टैंडर्ड है उसको अब Partner monetization policy बताया कहा जाता है। इसमें बस यही बताया जाता है कि किस तरह का वीडियोस एलिजिबल है, किस तरह का कंटेंट आप डाल रहे हैं वो एलिजिबल होगा मोनिटाइजेशन के लिए, कौन से प्लेटफॉर्म पे डाल रहे हैं वो। तो सबसे पहले आता है कि create content on an eligible surface. अगर आपको मोनिटाइजेशन का फीचर्स यूज़ करना है तो फेसबुक पेज पे प्रोफाइल जो प्रोफेशनल मोड में है, इवेंट या ग्रुप, अगर पब्लिक कंटेंट आप डाल रहे हैं फेसबुक पेज पे, फेसबुक प्रोफाइल पे जो कि प्रोफेशनल मोड में है, या इवेंट या ग्रुप, वो मोनिटाइजेशन के लिए एलिजिबल है। जो भी कंटेंट जो फेसबुक पे अवेलेबल है और किसी थर्ड पार्टी साइट के द्वारा उसको कंज्यूम किया जा रहा है, वो भी मोनिटाइजेशन के लिए एलिजिबल है। फेसबुक प्रोफाइल जो कि प्रोफेशनल मोड में नहीं है वो एलिजिबल नहीं है मोनिटाइजेशन के लिए। आप एक एलिजिबल कंट्री में हो, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक सेपरेट वीडियो बता दूंगा कौन कौन सा कंट्री एलिजिबल है करंटली Facebook monetization के लिए, उसकी पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो आपको अगर फेसबुक पे मोनिटाइज करना है तो आपको एक एलिजिबल कंट्री में होना पड़ेगा और कम्युनिटी स्टैंडर्ड को फॉलो करना है, मतलब कि जितना भी आपका फेसबुक पोस्ट है या फिर किसी भी तरह का इंट्रैक्शन है फेसबुक पे, वो किसी भी तरह का hate speech, violence, sexual content, inauthentic behaviour का नहीं होना चाहिए, जो कि मैंने ऑलरेडी मेंशन करा है कंटेंट मोनिटाइजेशन पॉलिसी में। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। तो ये सारा कुछ आपको मेंटेन करना है, फेसबुक पे अच्छे कंटेंट डालना है, तभी आप मोनिटाइज कर पाएंगे। और यहाँ पे लिख रहा है कि कंटेंट मोनिटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करना है, इस पर डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी है अवेलेबल, तो आप जाके देख सकते हैं। कंटेंट मोनिटाइजेशन पॉलिसी को भी फॉलो करना है तभी मोनिटाइज होगा। और ऑथेंटिक कंटेंट डालना है, ऐसा कुछ भी नहीं डाल देना है, जो कंटेंट आपका ओरिजिनल है वही डालना है। किसी भी तरह का क्लिक बेट या सेंसेशनल कंटेंट नहीं डालना है या किसी भी तरह का सेक्सुअल कंटेंट नहीं डालना है, नहीं तो आप मोनिटाइज फेसबुक पे नहीं कर पाएंगे। Share original content, original content होना चाहिए, कॉपी पेस्ट कंटेंट अगर होगा तो आप मोनिटाइज नहीं कर पाएंगे। क्लियर ये कह रहा है content creator, publisher and third party provider can only monetize content that they created and were involved in the creation of और that directly feature the creator, publisher और थर्ड पार्टी प्रोवाइडर।
आपका होना चाहिए। किसी भी तरह का अनओरिजिनल या रिप्रोड्यूस्ड कंटेंट नहीं होना चाहिए। किसी भी तरह का एडिटिंग लाइक एडिटेड कंटेंट नहीं होना चाहिए कि किसी का कॉपीराइटेड कंटेंट को आप एडिट कर दिए, वो कभी भी मोनिटाइज नहीं होगा। आपका ओरिजिनल कंटेंट होगा तभी वो मोनिटाइज होगा। मोनिटाइज ऑथेंटिक इंगेजमेंट, आपका जो इंगेजमेंट है वो ऑथेंटिक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी थर्ड पार्टी प्रोवाइडर से आप fake views, fake subscriber, fake follower ले रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि आपका मोनिटाइज हो जाएगा, तो मोनिटाइज नहीं होगा। फेसबुक एक मिनट भी नहीं लगाएगा आपके प्रोफाइल को बैन करने में। किसी भी वे में अगर आप बूस्ट करते हैं अपने प्रोफाइल, फॉलोवर, व्यूज़, इंगेजमेंट को, जो कि ताकि ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो पाए, जैसे ही फेसबुक के नज़र में ये आएगा आपका पेमेंट भी रुक जाएगा, आपका अकाउंट भी टर्मिनेट कर दिया जाएगा। सो इस चीज़ का ध्यान रखें, बाहर से ऑथेंट बाहर से आप फॉलोवर और व्यूज़ ना लें। पेमेंट टर्म्स जो है इसको भी फॉलो करना है कि किस तरह का जो फेसबुक का रूल्स है पेमेंट रिसीव करने का, उसको भी आपको फॉलो करना होगा। इस पर भी एक डेडिकेटेड वीडियोस बना दूंगा। Follow our page, group and event terms. So इसमें कह रहा है कि पेज स्पेसिफिक टर्म जो अवेलेबल है फेसबुक का, जो पेज के लिए है या ग्रुप के लिए जो टर्म्स है, टर्म्स एंड कंडीशन है, या इवेंट के लिए जो टर्म्स एंड कंडीशन है, अगर आप इवेंट्स क्रिएट कर रहे हैं या ग्रुप को मोनिटाइज करें या पेज को मोनिटाइज करें तो इन टर्म्स को भी आपको मानना पड़ेगा। और एक इस्टेब्लिश प्रेजेंस आपका होना चाहिए। आप वीडियोस बना रहे हैं तो कम से कम एटलीस्ट आपकी प्रोफाइल थर्टी डेज़ या थर्टी डेज़ से ज़्यादा पुरानी होनी चाहिए और एक सफिशिएंट फॉलोवर बेस भी आपका होना चाहिए। सारी जो एलिजिबिलिटी है फॉलोवर की वो मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में बता रखा है। अगर आप पॉलिटिशियन हैं या गवर्नमेंट हैं तो जो भी उनके रूल्स है आपको वो फॉलो करना होगा कि आप गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं तो आपको उस हिसाब से रूल्स को फॉलो करके ही आपको वीडियोस बनाना है। सो, उसी लोगों के साथ आप कनेक्ट हों अपने फेसबुक पे जो कि एक पॉलिसीज़ को फॉलो कर रहा है, फेसबुक के पॉलिसीज़ को जो फॉलो कर रहा है उसके साथ ही कनेक्ट हो। अगर वॉयलेटेड लोगों के साथ कनेक्टेड हैं तो फिर ये प्रॉब्लम करेगा आपके भी मोनेटाइजेशन के लिए। सो, ये था facebook monetization के लिए फेसबुक Partner monetization policy. अगर वीडियो समझ में ना आया हो तो डिटेल्ड में एक बार बैक करके फिर से प्ले करके चेक कर लीजिएगा और कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी से रिलेटेड वीडियोस डाल दिया हूँ तो आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही facebook monetization से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए सब फॉलो कर ले। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।